आज वीडियो में बात करने वाले हैं टेट पूल एंड वुल्वरीन मुवी के OTT & VOD रिलीस के बारे में इसके उपर कुछ तगरी इंफर्मिशन समने निकल कर आई है कि आप लोग को मुवी कब तक अपना डिश्टर प्रिमेर करते हुई देखने को मिलेगी तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना अच्छा लगए वीडियो दिन इसको लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो इन्होंने R-rated के जितने भी रिकॉर्ड्स थे उनको box office के उपर break करा अभी finally ये जो मुवी है वो officially 1 billion के club के अंदर पहुँच गई है जिसका मतलब यह कि अभी तो काफी सारा टाइम इसके पास और theater के अंदर बागी है जो आप ये काफी सारे और नए records को बना सकती है अब देखो अगर बात करें इस movie के like digital and OTT release की तो आप सभी को बताए कि भाई Marvel की जो भी movies अच्छी चलती है theater के अंदर उनका आप लोग को OTT प्रिमेर थोड़ा सा late में ही देखने को मिलता है अब जो पहले खबरें ऐसी आ रही थी कि आप लोग को साथ October के अंदर इसका जो OTT release है वो इंडिया के अंदर भी देखने को मिल जाए लेकिन as of known जो नई updates आई है उनके according मताय जा रहा है कि Disney साथ 100 days वाला जो उनका pattern है वो इस movie के साथ follow up कर सकता है कहने का मतलब यह कि इससे पहले उनके एक movie आई थी inside out करके उसको भी उन्होंने 100 days के बाद ही फिर OTT premiere करा था जब वो movie एक billion के club के अंदर चली गई थी अगर वही similar pattern इस movie के साथ भी follow up करा गया देन आप लोगको फिर यह जो movie है और 9 बर के like first week के अंदर देखने को मिलेगी चाहां पर बता जा रहे है कि 6th of November तक फिर आप लोगको जिसका OTT premiere है वो इंडिया के अंदर देखने को मिल पाएगा अब देखो OTT premiere से पहले इस movie का VOD premiere भी होता है बट sadly जो like Disney की movies होती है उनका आप लोगको जो VOD premiere है उसमें Hindi language like include होती हुई देखने को नहीं मिलती है So VOD release के उपर अभी आगे बात करेंगे लेकिन इससे पहले अगर बात करें कि क्या कोई chance है कि यह movie आप लोगको November से पहले OTT के उपर देखने को मिले तो देखो इससे पहले The Marvels movie आई थी जो कि आप लोगको थेटर के अंदर देखने को मिले थी और वो movie आप लोग समझ सकते हो कि Marvel की तरफ से एक disaster ही थी लेकिन उसके अंदर भी Marvel ने 89 days का time लिया था और अगर उस pattern को Marvel follow करता है तो फिर आप लोगको यह movie है 23rd of October तक अपना OTT प्रीमेर करती हुई देखने को मिलेगी तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप लोग इस movie को OTT पर देखना चाहते हो तो आप लोगको October last से November के first week तक का इंतजार करना पड़ेगा अब अगर वीडियो के last में बात कर लें इस movie के like VOD release मतलब कि डिस्टर रिलीज की तो देखो भाईया यहाँ पे आप लोग इस movie को by future rent तो कर पाऊगे बट इंडिया के अंदर कम chances रहेंगे कि movie आप लोगको like Hindi version में देखने को मिले आप लोगको English version में काम चलाना पड़ेगा बात करें कि किते टाइम में आप लोगको movie देखने को मिलेगी like VOD के उपर तो as of now जो reports आ रही है and plus अभी तक जो past में Disney का record रहा है उसके हिसाब से बता जा रहे है कि आप लोगको September के last में इसका जो like VOD प्रिमेर है वो देखने को मिल जाएगा जिसका मतलब यह है कि OTT release से एक महिने पहले आप लोगको इस movie का जो digital version है वो आता हुआ देखने को मिलने वाला है तो इसके उपर मेरे को जैसे नई update मिलेगी मैं आप लोगको बताने की कोशिश करूँगा प्रस इसी जाती अगर इसके लाइक OTT date के अंदर भी कोई changes होते है तो भी मैं आप लोगको बता दूँगा तब तक के लिए अभी गर्णली इस video में बसिता ही अगर आप लोगको वीडियो अच्छा लगा है देन इसको लाइक करके चैनल के सब्सक्राइब कर सकते हो मैं बलता आप लोग से के लिए वीडियो में तब तक के लिए तिल दें टेक्यों बाए पीस ओफ